अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज की इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर। इस वीडियो में भी हम लोग एक नहीं दो चैप्टर को कंप्लीट करेंगे, चैप्टर नंबर 33 और चैप्टर नंबर 34। ये दोनों चैप्टर हम लोग क्वेश्चन आंसर के साथ इस वीडियो में अच्छे तरीके से कंप्लीट करेंगे। ये दोनों चैप्टर गज़ल है और इन दोनों चैप्टर के जो राइटर है यानी कि मुसन्निफ़ है वो एक ही है, मतलब दोनों चैप्टर को Parween Shakir ने ही लिखा है। ठीक है, अब ज़रा हम लोग Parween Shakir के बारे में कुछ जान लेते हैं, क्योंकि एग्जाम में तो क्वेश्चन पूछ ही देता है, तो इनके बारे में जानना भी ज़रूरी है। ठीक है, इसके बाद हम लोग गज़ल गज़ल यानी कि इन दोनों चैप्टर की तरफ चलेंगे और फिर क्वेश्चन आंसर को कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, Parween Shakir एक फीमेल है, औरत है। ठीक है, के बारे में बात करी की जाए तो Parween Shakir की पैदाइश हुई थी 24 नवंबर उन्नीस सौ बावन को कराची पाकिस्तान में। मतलब Parween Shakir का शाकिर का जन्म कहाँ हुआ था? कराची में, जो कि पाकिस्तान में है, और किस डेट को? 24 नवंबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। ठीक है, इनके वालिद का नाम है सैयद साकिब हुसैन, जो एक शायर थे। ठीक है, और इनका तखल्लुस क्या था? इनके वालिद का सैयद साकिब हुसैन एक शायर थे और इनका तखल्लुस क्या था? मतलब ये अपने शेर में जो नाम इस्तेमाल करते थे वो क्या था? ये शाकिर ही यूज़ करते थे तखल्लुस। और इनके मतलब नकल कर कर इनकी जो बेटी थी Parween Shakir, ये भी क्या की, इन्होंने भी अपनी शेर व शायरी में शाकिर ही तखल्लुस करना स्टार्ट कर दी। ठीक है, Parween Shakir इस्लाफ का वतन हिंदुस्तान के लहरिया सराय दरभंगा बिहार में था। यानी कि Parween Shakir के बाप व दादा का जो घर था वो हिंदुस्तान में था, लहरिया सराय दरभंगा जो कि बिहार में है वहाँ पर था, मतलब हिंदुस्तान में था। भले इनका पैदाइश हुआ था कहाँ? पाकिस्तान कराची में, लेकिन इनके बाप दादा हिंदुस्तान के थे, लहरिया सराय दरभंगा के। ठीक है, इब्तदाई तालीम घर पर, उसके बाद रजिया गर्ल्स कॉलेज से मैट्रिक का इम्तहान पास किया। इसमें तो कोई समझाने वाला बात ही नहीं है। इब्तदाई तालीम मतलब उन्होंने शुरुआती अपना एजुकेशन अपने घर पर लिया और उसके बाद रजिया गर्ल्स कॉलेज में उन्होंने मैट्रिक का इम्तहान दी और वहाँ पर फर्स्ट डिवीज़न से पास कर गई। Parween Shakir जो है सर सैयद गर्ल्स कॉलेज से बीए की डिग्री ली, कराची यूनिवर्सिटी से अंग्रेजी में एमए भी किया। सर सैयद गर्ल्स कॉलेज से बीए की डिग्री हासिल की और कराची यूनिवर्सिटी से अंग्रेज़ी में एमए किया, इंग्लिश में एमए किया। ठीक है, उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में पीएचडी किया। देखिए पीएचडी भी कर ली उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में। फिर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका से बैंकिंग एडमिनिस्ट्रेशन में एमए किया। किसमें? बैंकिंग एडमिनिस्ट्रेशन में एमए किया है। ठीक है, खाला जाद भाई डॉक्टर नसीर अली से इनकी शादी हो गई। ठीक है, इनकी खाला जाद भाई है, खाला की भाई, उन क्या नाम है उनका? डॉक्टर नसीर अली, उनसे Parween Shakir का शादी हो गया, निकाह हो गया। उसके बाद फिर एक बेटा हुआ, उनका बेटा हुआ जिसका नाम क्या रख दिया गया? मुराद अली। ठीक है, लेकिन रिश्ता जल्द ही टूट गया। ठीक है, मतलब डॉक्टर ये क्या बोला जाता है, Parween Shakir और नसीर अली की जो शादी हुई थी, इनका रिश्ता ज़्यादा देर तक नहीं चला और फिर टूट गया, टूट गया और उन्नीस सौ नवा उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में क्या हो गया, उनका तलाक हो गया, ठीक है, Parween Shakir की। फिर क्या हुआ, नर्म दिल खातून थी ये, उनके अंदर हमदर्दी के जज्बात कूट कूट कर भरे थे। मतलब Parween Shakir जो थी वो नर्म दिल खातून थी और इनके अंदर हमदर्दी, ठीक है, के जज्बात जो है वो कूट कूट कर, इमोशनल थी थोड़ा ये, ठीक है। उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में पहला शेरी मजमुआ खुशबू शाई हुआ। उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में इनका पहला शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी का किताब प्रकाशित हुआ। क्या नाम है उसका? खुशबू, ठीक है, खुशबू नाम का इनका शेरी मजमुआ प्रकाशित हुआ उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी को, ठीक है। इनकी वफ़ात हुई थी छब्बीस, यानी कि इनका इंतकाल मौत हुआ था छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी को इस्लामाबाद के नज़दीक एक सड़क हादसे में हुआ था। सड़क सड़क दुर्घटना में क्या हो गया था, इनका इंतकाल हो गया था। किस डेट को? छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ चौरानवे को, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का Parween Shakir के बारे में कुछ डिटेल्स, ठीक है। अब हम लोग गज़ल की तरफ चलते हैं। सबसे पहले हम लोग पहले गज़ल को का तशरीह करते हैं और इसको समझते हैं, यानी कि चैप्टर नंबर 33 को, ठीक है। मैं आप लोगों का दरख्शा का बुक ले ले रही हूँ और पहला गज़ल मैं निकाल रही हूँ। हाँ, तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले गज़ल को, चैप्टर नंबर 33 को, और देखते हैं कि कैसे Parween Shakir इसमें क्या क्या बताने की कोशिश की और क्या क्या लिखी है, ठीक है। तो इस गज़ल के पहले शेर में Parween Shakir लिखी है, gayemausammejokhiltethegulabokitarah, दिल पे उतरेंगे वही ख्वाब अजाबों की तरह। देखिए, इस पहले शेर में Parween Shakir ये बताना चाह रही हैं कि गुजरे हुए ज़माने में जो लोग मेरे बहुत करीब थे, मेरे बहुत नज़दीक थे, वो लोग जो मतलब गुलाबों की तरह खिला करते थे, वो अब मुझसे दूर हो चुके हैं। अब उनका जो ख्वाब है ना, मतलब उन मतलब उनकी यादें जो है ना, मेरे ख्वाब में अजाबों की तरह उतरेंगी, मेरे दिल पर उतरेंगी और मुझे बहुत ज़्यादा सताएंगी उनकी यादें, जो वो लोग मुझसे दूर हो चुके हैं, ठीक है। राख के ढेर पे अब रात बसर करनी है, जल चुके हैं मेरे खेमे मेरे ख्वाबों की तरह। इस दूसरे शेर में Parween Shakir ये बता रही हैं कि मेरा जो खेमा है, खेमा बोलते हैं टेंट को, टेंट, ठीक है, देखिए ना टेंट, वही जो मेरा खेमा है वो मेरे ख्वाबों की तरह जल चुका है। अब वो जल चुका है और उसका जो राख बचा है उसी राख के ढेर के साथ अब मुझे रात बसर करनी है। और जो लोग मुझसे दूर हो चुके हैं उनकी यादें मुझे सताएंगी, उनकी यादों के साथ और इन राख के ढेर के साथ मुझे इस रात को गुजारना है, ठीक है। साते दीद के आरिज़ है गुलाबी अब तक, अव्वली लम्हों के गुलनार हिजाबों की तरह। इस तीसरे शेर में Parween Shakir ये बोल रही है कि मुझे वो अभी भी लम्हा याद है जब मैं तुमसे पहली बार मिली थी, वो पल वो लम्हा मेरे दिल में पर्दा की तरह पैक हो चुका है और वो जो यादें हैं, वो जो लम्हा है, वो पल जब मैं तुमसे पहली बार मिली थी, वो अभी भी वो यादें गुलाबी है, मतलब मुझे अभी भी याद आता रहता है वो लम्हा, ठीक है। गैर मुमकिन है तेरे घर के गुलाबों का शुमार मेरे रिश्ते हुए ज़ख्मों के हिसाबों की तरह। इस चौथे शेर में Parween Shakir ये बताना चाह रही है कि मुझे इतना दुख मिला है, मुझे इतना तकलीफ़ मिला है जिसका हिसाब नहीं किया जा सकता, मतलब जिसकी गिनती नहीं की जा सकती, और तुम्हें इतना खुशी मिली है, इतना सुख मिला है कि उसकी भी गिनती नहीं की जा सकती। पूरे मतलब कविता का सार ये है कि इसमें ये बताना चाह रही है Parween Shakir कि तुम्हें इतना सुख मिला है, जितना ही ज़्यादा तुम्हें सुख मिला है उतना ही ज़्यादा मुझे क्या हुआ है, दुख मिला है, ठीक है। याद तो होंगी वह बातें तुझे अभी भी, लेकिन शेल्फ में रखी हुई बंद किताबों की तरह। देखिए इस पांचवें शेर में Parween Shakir ये बताना चाह रही है कि अभी भी तुझे वो बातें याद होंगी जो हमारे और तुम्हारे बीच हुआ था, लेकिन जिस तरह शेल्फ में रखी हुई बंद किताबें होती हैं, मतलब लोग मतलब किताबें पढ़ते हैं और उसका कोई वाक़या, कोई कहानी मतलब उनको याद हो जाती है, तो अब उस किताब को शेल्फ में यानी कि अलमीरा में, अलमारी में रख देते हैं। अब उसको, उस किताब को दोबारा नहीं देखते और ना ही उसको पढ़ते हैं, बस उसका कहानी याद हो गया, बस हो गया, अब उस किताब को देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। बिल्कुल उसी तरह इसमें ये बताना चाह रही है Parween Shakir कि हमारे तुम्हारे बीच जो बातें हुई थी वो तो तुम्हें याद है, लेकिन मुझको भी तुमने क्या किया है, शेल्फ में रखी हुई किताबों की तरह मतलब अलग कर दिया है। अब मुझे तुम्हारी याद नहीं आती, भले ही तुम्हारे और हमारे बीच जो बात हुआ था वो याद होगा तुमको, ठीक है। कौन जाने के नए साल में तू किसको पढ़े, तेरा मेयार बदलता है निसाबों की तरह। इस शेर में Parween Shakir ये बताना चाह रही हैं कि तेरा मेयार, तेरा सोच यानी कि तेरा अंदाज़ आ, मतलब निसाबों की तरह, सिलेबस की तरह बदलता रहता है। जिस तरह सिलेबस बदलता है, सातवें क्लास का Student आठवें क्लास में जाता है एक साल के बाद, तो एट क्लास का सिलेबस पढ़ता है, एट क्लास का बुक पढ़ता है, फिर नाइन्थ क्लास में जाता है, नाइन्थ क्लास का बुक, फिर टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, मतलब हर साल उसका सिलेबस बदलते जाता है, किताब बदलते जाता है। बिल्कुल उसी तरह तुम्हारा हर साल सोच बदलते जाता है। तुम अभी किसी और के साथ रहोगे, फिर अगले साल किसी और के साथ, और उन्हीं में से मैं भी एक थी। तुम तो पहले मेरे साथ थे, अब पता नहीं तुम अगले साल किसके किसको पढ़ोगे, ठीक है। शोक हो जाती है अभी भी तेरी आंखों की चमक, गाहे गाहे तेरे दिलचस्प जवाबों की तरह। इस शेर में Parween Shakir ये बोल रही है कि मैंने तुमसे कुछ सवाल की, मैंने तुमसे कुछ सवाल क्वेश्चन पूछा और उसका जवाब तुमने ऐसे दिया कि लग जा रहा था कि हाँ तुम ज़रूर कुछ छुपा रहे हो, तुम्हारी बातें बातों में सच्चाई नहीं दिख रही थी, तुम्हारे आँखों की मतलब तुम्हारा आँख शोक हो गया था, तुम्हारी आँखों की चमक चली गई थी, इससे लग जा रहा था कि हाँ तुम ज़रूर कुछ मुझसे छुपा रहे हो, ठीक है। अब आगे देखिए लास्ट शेर है इस गज़ल का लास्ट शेर। हिज्र की शब मेरी तन्हाई पे दस्तक देगी, तेरी खुशबू मेरे खोए हुए ख्वाबों की तरह। इस लास्ट शेर में Parween Shakir ये बताना चाह रही है कि जुदाई की रात मेरी तन्हाई पे दस्तक देगी, क्या दस्तक देगी, तेरी खुशबू मेरे खोए हुए ख्वाबों की तरह, मतलब तेरी खुशबू, तेरी यादें जुदाई की रात क्या करेंगी, दस्तक दे देगी और मुझे तुम्हारी बहुत ज़्यादा याद आएगी, ठीक है। अब ये हो गया पहला गज़ल। अब दूसरे गज़ल को यानी कि चैप्टर नंबर 34 को भी समझ लेते हैं, इसका भी तशरीह कर लेते हैं इसी के साथ, ठीक है। देखिए दूसरे गज़ल के पहले शेर में वो क्या लिखी है, बारिश हुई तो फूलों के तन चाक हो गए, मौसम के हाथ भीग भीग के सफ़ाक हो गए। इस पहले शेर में Parween Shakir ये बोल रही हैं, बताना चाह रही हैं कि जब बारिश हुई तो फूलों के तन चाक हो गए, मतलब फूल खिल गए। और ये जो बारिश का मौसम होता है ये बड़ा ही हमदर्द और बेरहम होता है, बहुत जालिम होता है कि कली को भी फूल में कन्वर्ट कर देता है, कली को भी फूल में चेंज कर देता है। बादल को क्या खबर है कि बारिश की चाह में कैसे बुलंद व बाला सजर खाक हो गए। इस दूसरे शेर में Parween Shakir ये बोल रही हैं कि बादल को क्या पता कि बारिश की चाह में कितने मतलब नीचे छोटे बड़े पेड़ पौधे उसकी चाह में खाक हो गए। ठीक है, जुगनू को दिन के वक्त परखने की जिद करें, बच्चे हमारे अहद के चालाक हो गए। इस तीसरे शेर में Parween Shakir ये बताना चाह रही हैं कि अभी के जनरेशन के जो बच्चे हैं वो बहुत ज़्यादा चालाक हो गए हैं। वो रात को तो तारे देख ही रहे हैं, लेकिन अब वो इतने चालाक हो गए हैं कि अब दिन में भी वो मतलब तारों को देखना चाह रहे हैं और ये पता लगाना चाह रहे हैं कि तारे दिन में क्यों नहीं दिखता है। और सच में ऐसा रियली में हो रहा है। एक ज़माना था जिसमें टीचर बच्चों के पीछे घूमता था कि पढ़ाई करो पढ़ाई करो। अब एक ऐसा ज़माना आ गया है जिसमें टी जो Student है, बच्चे हैं, वो टीचर को के पीछे घूम रहे हैं कि पढ़ाइए पढ़ाइए। पहले होता था टीचर पढ़ाया करता था कि पढ़ो पढ़ो बच्चों, डांट डांट कर पढ़ाता था, पीट पीट कर पढ़ाता था। लेकिन अभी का जनरेशन ऐसा है कि बच्चे जो है ना वो पीछे पड़ गए हैं टीचर के, ठीक है, और वो खुद मतलब जिद कर रहे हैं कि नहीं पढ़ाइए हमको पढ़ाइए। ठीक है, लहरा रही है बर्फ़ की चादर हटा के घास, सूरज के शय पे तिनके भी बेबाक बेबाक हो गए। इस चौथे शेर में Parween Shakir ये बताना चाह रही हैं कि जो घास है उसको अपने सूरज पर भरोसा है, क्योंकि घास पर जब बर्फ़ का चादर पड़ जाता है, जहाँ पर बहुत सारी बहुत ज़्यादा बर्फ़ पड़ता है ना, तो घास पर क्या होता है, बर्फ़ का चादर मतलब बर्फ़ पड़ते पड़ते बर्फ़ पूरा उसको घास को ढक लेता है, उस पर चादर की तरह बिछ जाता है वो बर्फ़। ठीक है, तो लेकिन घास को जो है ना अपने सूरज पर विश्वास होता है, मतलब यकीन होता है कि हाँ एक ना एक दिन ज़रूर सूरज निकलेगा, और जब सूरज निकलता है तो वही बर्फ़ पिघल जाता है और फिर से घास क्या होता है, लहरा कर अपना सर उठा लेता है। देखिए कितना यकीन है अपने घास को अपने सूरज पर कि अभी बर्फ़ हमको मतलब दबा कर रखा है ना, अभी बर्फ़ जो है घास घास बर्फ़ जो है घास के ऊपर क्या है बिछा हुआ है चादर की तरह, लेकिन जब भी, भी सूरज निकलेगा और सूरज के गर्मी से वो बर्फ़ क्या होंगे, पिघल जाएंगे और फिर घास जो होगा वो लहरा के अपना सर उठाएगा कि देखो मुझे अपने सूरज पर विश्वास था और सूरज क्या हो गया, निकल गया। ठीक है, बस्ती में जितने आब गजीदा थे सब के सब दरिया के रुख बदलते ही तैराक हो गए। इस शेर में Parween Shakir ये बताना चाह रही हैं कि जितने भी तैरने वाले नहीं थे, मतलब जिनको तैरना नहीं आता था, दरिया के रुख बदलते ही यानी कि बाढ़ आते ही वो भी तैराक हो गए, मतलब तैरना सीख गए। मतलब इसमें कविता का सार ये है, मतलब कुल मिलाकर Parween Shakir ये बताना चाह रही हैं कि जिसको भी कोई भी काम नहीं आता है, सिचुएशन ऐसा आ जाता है कि उसे वो काम करना पड़ता है और वो काम को कर भी लेता है। मान लीजिए आप लोगों को खाना बनाना नहीं आता और घर में कोई नहीं है, आप सिर्फ अकेले हैं, तो खाना बनाना आपको भले ही नहीं आता है, लेकिन सिचुएशन ऐसा आ गया कि घर में कोई नहीं है, अब आप ही को खाना बनाना पड़ेगा, तो आप बनाएंगे और वो आप लोग खाना बनाने आएगा। ठीक है, तो कुल मिलाकर यही बात बताना चाह रही हैं।
सूरज दिमाग लोग भी अब लागे फ़िक्र में जुल्फ़े शब फ़िराक के पेचाक हो गए। इस शेर में Parween Shakir ये बता रही हैं कि जितने भी सूरज दिमाग लोग थे मेरी ज़िंदगी में, तेज़ तरार लोग थे जिनका दिमाग बहुत ही तेज़ चलता था, वो अंधेरे में कहीं खो गए हैं, खो गए क्योंकि उनको सही रास्ता नहीं मिला। अगर उनको सही रास्ता मिल जाता, उस सही सही रास्ते पर वो चलकर वो कामयाब हो जाते, लेकिन अफसोस उनके पास सही मतलब दिमाग था, तेज़ दिमाग था, फिर भी वो अंधेरे में उनको सही रास्ता नहीं मिल पाया तो वो खो गए। जब भी गरीब शहर से कुछ गुफ्तगू हुई, लहजे हवाए शाम के नमनाक हो गए। लास्ट शेर में Parween Shakir ये बताना चाह रही हैं कि जो शाम की हवा है वो गरीब की शहर से जब होकर गुजरी ना, गरीब के पास से होकर, एक गरीब इंसान के पास से होकर गुजरी, तो वो भी उस गरीब की दर्द को क्या हो गई देखकर और उसकी आंख में आंसू को देखकर क्या हो गई, वो भी हवा जो है शाम की हवा वो भी नमनाक हो गई। ठीक है, अब इसी के साथ आप लोगों का ये जो दोनों गज़ल है इसका तशरीह कंप्लीट होता है। दोनों गज़ल को मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से बता दी, उसका खुलासा कर दी, समझ में आ गया। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर मैं आप लोगों को क्वेश्चन आंसर को समझाती हूँ। ठीक है, अब चलिए जरा इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर को देख लिया जाए। हाँ, एक और बात, जब आप लोग स्क्रीनशॉट ले रहे हैं ना तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ा कर लीजिए, क्योंकि आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि साफ नहीं आ रहा है स्क्रीनशॉट लेने पर, तो कैसे आएगा साफ? आप लोग वीडियो की क्वालिटी लो है, इसीलिए यहाँ पर थ्री बटन आता है, वहाँ पर जाकर वीडियो की क्वालिटी बढ़ा दीजिएगा। फोर एटी यानी कि चार सौ अस्सी पिक्सल पर आप लोग कर कर चलाएंगे ना वीडियो को, तो बहुत अच्छा क्वालिटी आएगा और साफ साफ आएगा लिखा हुआ। ठीक है, तब आप लोग लीजिए स्क्रीनशॉट। ठीक है, तो अब बात आती है क्वेश्चन आंसर की। स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, Parween Shakir की तारीख पैदाइश क्या है, वो किस तारीख को पैदा हुई थी? तो 24 नवंबर उन्नीस सौ बावन ईस्वी को। दूसरा सवाल, Parween Shakir कहाँ पैदा हुई? तो Parween Shakir कराची पाकिस्तान में पैदा हुए। ठीक है, तीसरा सवाल है, Parween Shakir के इसलाफ का वतन कहाँ है? तो इसलाफ का वतन है हिंदुस्तान के लहरिया सराय दरभंगा बिहार में। ठीक है, चार नंबर सवाल है, Parween Shakir के वालिद का नाम क्या था, यानी कि उनके पिताजी का क्या नाम था? तो सैयद साकिब हुसैन। ठीक है, पाँच नंबर सवाल, Parween Shakir के वालिद हिजरत करके कहाँ गए? तो वो हिजरत करके पाकिस्तान गए थे। मैं आप लोगों को इसमें नहीं लिखी हूँ लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हिजरत करके वो कहाँ गए थे? पाकिस्तान गए थे। ठीक है, छः नंबर सवाल है, Parween Shakir की इब्तदाई तालीम कहाँ हुई? तो Parween Shakir की इब्तदाई तालीम घर पर ही हुई। ठीक है, सात नंबर सवाल, Parween Shakir ने मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास किया? तो मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास किया था? रजिया गर्ल्स कॉलेज से। ठीक है, आठ नंबर सवाल है, बीए की तालीम Parween Shakir ने किस कॉलेज में हासिल की? तो बीए की तालीम सर सैयद गर्ल्स कॉलेज से। ठीक है, नौ नंबर सवाल है, कराची यूनिवर्सिटी से उन्होंने किस किस सब्जेक्ट में एमए किया? तो कराची यूनिवर्सिटी से उन्होंने अंग्रेजी में, इंग्लिश में एमए किया। ठीक है, अब बात आती है दस नंबर की, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका से Parween Shakir ने किस सब्जेक्ट में एमए किया? तो उन्होंने यहाँ पर लिखी हूँ, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी अमेरिका से उन्होंने बैंक एडमिनिस्ट्रेशन में एमए किया, ठीक है। अब मुख्तसर सवालात की बात आती है, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है, Parween Shakir की सवाना पर पांच जुमले लिखिए। इसमें आप लोगों को बताना है Parween Shakir के बायोग्राफी उनका लिखना है, ठीक है। तो आप लोगों को खुद से पाँच छः सेंटेंस में लिख दीजिएगा, हो गया। दूसरा सवाल है, अपनी याद से Parween Shakir का कोई एक शेर लिखिए। Parween Shakir का कोई एक शेर लिख देना है आप लोगों को अपनी याद से, आप लोगों के बुक में भी दिया है उसको भी लिख सकते हैं, ठीक है। तीन नंबर सवाल है, Parween Shakir की अज़दवाजी ज़िंदगी मुख्तसरन बयान कीजिए। इसमें आप लोगों को बताना है Parween Shakir के वैवाहिक ज़िंदगी के बारे में कि उनकी शादी किससे हुई और क्या किया हुआ, उनकी वैवाहिक ज़िंदगी के बारे में बताना है, ठीक है। तो पाँच छः सेंटेंस में आप लोग बता दीजिएगा। चार नंबर सवाल है, Parween Shakir की शायरी पर पाँच जुमले लिखिए। Parween Shakir जो है वो कैसे शेर व शायरी लिखा करती थी, उन पर क्या करना है, पांच सेंटेंस में लिखना है। अब बात आती है तवील सवालात की, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की। सबसे पहला सवाल है Parween Shakir का, सॉरी शाकिर, ठीक है, इनका नाम क्या है, Parween Shakir. अब गलती से मैं शाकर निकल जा रहा है जुबान से, तो आप लोग समझ जाइएगा, जुबान ही ना है फिसल जाता है, ठीक है। वैसे भी मैं यहाँ पर प्रोनाउंसिएशन की क्लास थोड़ा ना ले रही हूँ, ठीक है। तो Parween Shakir का तफसीली तारुफ पेश कीजिए। यहाँ पर आप लोगों को Parween Shakir के बारे में आप लोगों को उनकी तारीफ़ कर देना है। ये तवील सवाल है ना, तो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, तो लंबा लंबा लिखकर उनका तारीफ बयान कर दीजिएगा, ठीक है। दूसरा सवाल है, Parween Shakir की शायरी में किस तरह की जज्बात शिद्दत के साथ उभरे हैं। तो देखिए Parween Shakir की शायरी में ना ख़वातीन यानी कि औरतों के जज्बात शिद्दत के साथ उभरे हैं। अब इसको आप लोग लंबा चौड़ा कर कर लिखिएगा, क्योंकि Parween Shakir जो है ना एक नरम दिल खातून थी और उनके अंदर हमदर्दी के जज्बात कूट कूट कर भरे थे और वो औरतों के जज्बातों को, उनके दर्द को बहुत अच्छे तरीके से समझती थी और इसीलिए उनके शेर व शायरी में औरतों के जज्बात क्या हो रहे थे, उभर कर सामने आते हैं, ठीक है। तीसरा सवाल है, निसाब में शामिल Parween Shakir की किसी एक गज़ल का अदबी महासन पर रोशनी डालिए। आप लोगों के ये जो सिलेबस है, आप Parween Shakir का दोनों गज़ल आप लोग पढ़े ना, इसमें से किसी एक गज़ल का आप लोगों को उस पर रोशनी डालना है, उसका खुलासा करना है, ठीक है। Parween Shakir का कोई एक गज़ल या फिर ये या फिर ये, कोई एक गज़ल का आप लोगों को खुलासा कर देना है, तशरीह कर देना है, ठीक है। चार नंबर और लास्ट सवाल है, राह के ढेर पे अब रात बसर करनी है, जल चुके हैं मेरे खेमे मेरे ख्वाबों की तरह। इसका क्या करना है, ये पहला शेर, ये शेर है और आप लोगों को इसका तशरीह करना है, खुलासा करना है, मतलब बताना है, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर नंबर 33 और चैप्टर नंबर 34 दोनों एक ही वीडियो में कंप्लीट होता है, ठीक है। अब अगले वीडियो में हम लोग अगले चैप्टर को स्टार्ट करेंगे और उसको भी और बेहतर तरीके से कंप्लीट करेंगे। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।